केंतोला, मनोज जख्मोला, राजगोरव, नक्याल, मीड़त, पांती, दिनिस, वर्ट, यहां सभी हमारे मंगंदलों के अर्जर्ट, हमारे पूर विधायद, आधनी सलिम रावजी, यहां के जिलादिकारी स्री आसीस्ती, और स्की स्विता क्रवेजी, यहां सभी हमारे सभी मीडिया के, हमारे सभी मित्र, मेरे भाई, यहां बहन, सभी को, मैं इधर जो इस्टाल लगे हैं, विभिन, विभिन, विभागों से आये हुए, सभी हमारे आधिकारीगण, सभी कार्मे, मैं सबसे पहले तो, आज जैसा महंद्र जी, यहां से कह रहे थे, अभी हमारे सद्देग जी, कि इतनी बड़ी संक्या में, आप सब लोगोंने, मेरा और हमारे सभी अतिकियों का, आये वे सभी गणमाने लोगों का, बड़ी संक्या में, सभी गणमाने लोगों का, बड़ी संक्या में, सभी गणमाने लोगों का, आप सब को प्रवाम करता हूं, आप साथ ही आज कारिक्रम में बड़ी संख्या में यहां पधारे हमारे सभी लावारती भाईयों बेहनों को सब को मैं बदाई देना चाहता हूं क्योंकि मानी प्रधान मंत्री मुदी जी के 10 साल के कालखंड में सायथ उत्राखंड हो या देश हो कोई व्यक्ति 140 करोड जो हमारे देश के आवादी है 140 करोड आवादी में से एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं होगा जिसको किसी ने किसी युद्ना का लाव नहीं मिला होगा जो गरीब तो उसको दूसरे प्रकार की जो सेवा हैं चाये रेर सेवा हो, चाये हो सलक की सिवा होaking सुरक्षा कि घारणटी कि वह सारी की सारी चीज़े या जो हमारे परवासी भारती जो विदेसों में रहते हैं उनको भी इन दस सालों में लावारती होने का सम्मान प्राफ्त हुआ है कि विदेसों में भी उनका मान सम्मान बढ़ा है उनकी भी पहचान बढ़ी है उनका भी सीना गर्ब से चोड़ा हुआ है कि हम भारत के रहने वाली है हम भारत वासी हैं इन दस सालों के कालगंड में मोदी जी में ये सब काम हमको दिये हैं मैं सिद्वनी बावा से प्राधना करता हूँ कि कोड़वा सही पूरे प्राधन में उनका असिरवाद हमारे उपर बना रहे हर प्रकार की बिबदा आबदा वो हमारे लिए सामान में हो जाए और आने के बाद इस प्रकार से अभी भी तूजी ने यहां से बताया कि बहुत सारा यहां नुक्सान होगा था आफ़ा में भी आदा अज़रान बावा सिब्दवली की किरपा से आप सब लोगों ने उसमें जो होसला रखा सयम रखा और बि शेत्र यह पूरा वारा जम्त पौडी हो यह हमारा कोर्दवा जहां से एक समय में चारवान यात्रा प्रारम होती हुँ यह हमारे ले हम यहां के लिए संकल्ड है परतिवाद है कि इसका दौराव हम पूरी तरह से स्थापित करेंगे यहां के विकास को आगे बढ़ाने का क कुद्धी शक्ति और सरलता इन सब के भंडार बावा सिद्व लिए उनकी किरपा से हमारे सब काम होंगे और तोरदार में आज इतना बड़ा अपने आप में एक बहुत सुकत संजोग है जिसमें इतनी बड़ी संख्या में आप सब का आप सब के मद्या आने का आउसर मिला आ कि द्यास में पाई पनाने का कम किया है एक परिपार्टी वगलने का काम किया है एक यह होता था कि एक चुनावा सकार्व गई दूसरा तुनाव आया, फिर सरकार बदल गई, आपने इस मिखत को और इस परिपाटी को तोड़ कर एक इतियास बनाने का काम किया है, मैं आप सब का धन्यवाद करना चाहता हूँ, इसलिए हमने तय किया है, कि समाज के अंतिन चोर में खड़े हुए भेक्षितर, सासन की सु पर्तेक्स में जो हमको पर्मान मिलता है, वो आप सब की उपस्तिती है, कि इतनी बड़ी सिंख्या में आप सब आये हैं, आप सब का इसने हैं, और मैं आपको बताना चाहता हूँ, आज मैं यहां आने से पहले, आप सब के बीच में आने से पहले, आप पूरे प्रदेश की जो बहुत सारी योगनाओं जो तयार हो गई हैं जिनको शुरू होना था या बहुत सारी योगनाओं का भूमी पूजन और सिलानियास होना था लोकारपन होना था वो सारा लोकारपन और भूमी पूजन जिसमें हमारा कोड़वार भी होगा पौडी जन्पत के अन्य स्काम भी हैं पूरे उत्रागंगे एक नीती से लेकर माना तक मलारी से लेकर सीमान तक की सारी योजना एक साथ आज हम लोगों ने लोकारपन और सिलानियास की है मैं आपको बताते हुए मुझे खुसी हो रही है कि 8272 करोड की योजना होता आज लोकारपन और सिलानियास एक साथ हुआ है यह अपने आप में एक इत्यास है आज हमारे प्रदान मंतिजी के नितुत में भारत हर चेत्र में आगे बन रहा है दस वर्चों में उनके नितुत वाली सरकार में चाए हो स्वास्ट का चेत्रो शिक्ष्य का चेत्रो निश्लक खाब्यामो निश्लक इलागो खिसानों के विकास की बात हो चाहे किसान संमान नीडी हो गरीबों के आवास प्रदान मंतिजी आवास रोज़ना में आज कर लगज चार करोड लोगों को ये आवास मिल चुके हैं और पहले के सालों के अगर हम तुल्ला करेंगे तो दस प्रतिसत भी आजादी के बाद से लेकर साथ सालों तक जिनों ने इस देश के अंदर सासन किया दस प्रतिसत भी वो घरीबों को चार करोर के मुकाबले मकाम नहीं ले पाए भायों वहनों मोदी जी की सरकार में जो काम हुए हैं उसमें चाहे हो सीना का अगुरी करण हो सीना की सुरक्षा हो प्रतेज मागरी को वैक्सिन पहुचाने से लेकर हत्यार और मोबाई उपादन हर शेत्रमा अबूदपूर्ब कारी हो गया हम हत्यारों का क्यों आयाच करते दे आज हम हत्यारों के मिल्यातक देश के रूप में भी अपना इस्तान बना रहे हैं अपनी पहचान बना रहे हैं आज जब प्रधान मंत्री जी जन्ता के पीक माते हैं तो अनेक अनेक ऐसी बाते हैं जो पहले प्रधान मंत्री के रूप में उन्होंने देश की जन्ता को स कि प्रदान मुंत्री जी की धिकप्तरिस्ती की उन्हों ने देश के अंदर जंधन के खाते खुलवाए और जंधन के खातों में जो लगवत पचास करो पे गरीबों के ले खोले गए जिनका प्रियोग आज लावारतियों के खातों में सीजे बीडी से जो सहाथा बेजी जाती है उसमें एक परसेंट की भी कहीं कटोती नहीं होती है अगर सो रुपिया भेजा जाता है तो सो का सो रुपिया उनके खातों में पहुंचता है महिलिया सिस्थिकरण के चेत्र में इतने काम हुए इसलिए मैं देखता हूँ पूरे उत्राफिन के अंदर मैं प्रतेग जन्पद में गया मैं अपनी मताओं बहनों को नमन करना चाहता हूँ कि बड़ी संक्यानों उन्होंने आकर महारी प्रदान मंत्री जी को आशिरवाद दिया है आज हर छेत्र में आज हमारी मात्र सक्ति आगे बल गई है मांदी प्रधान मंत्री जी की प्रात्मिक्ताओं में हमेशा हमारा महिला उत्वान रहा है उसी का कारण है कि आज देश के अंदर इतनी बड़ी संख्या में इज़त घर बनाए गए लगवग 12 करोल इज़त घर बनाए गए इसी के साथ साथ इन 10 वर्थों में 10 करोल से अधिक पहनों को उनके परिवार का भरल को साथ खाना ठीक परकार से बने 10 करोल से ज़्यादा उद्वला के गैस कनेशन घरीब महिलाओं को दिये गए घरीब परिवारों को दिये गए प्रणाम मंत्यजी के नेत तुमें विविन नदर रोजगार के मेलों का आई जान नौकत दस लाज लोगों को आज मौपवियों से जोड़ने का काम हो रहा है आप देख रहे होंगे उत्राखन के अंदर भी आज हो सब कोई दिन नहीं होता है जिस दिन हम किसी न किसी विवाद के नियुक्ती पत्र देने का कारिकरम न रखते हों प्रते दिन हम नियुक्ती देते हैं और नियुक्ती भी बिल्कुल निश्वक्सता के अधार पर हो रही है योगता के अधार पर हो रही है पहले के समय में भी ये काम हो सकते थे पहले हो सकते थे की नहीं हो सकते थे बताइए आप लोगों हो सकते थे ना लेकिन पहले के समय में नहीं हुए पहले के समय में जो देश के अंदर सरकारे हो पीजी उन्होंने क्यों एक परिवार की चिल्टा की परिवार वास को बढाने का काम किया महिलाओं को हमारी मात्र सक्ति को खुले में सौच जाने के लिए मजबूर किया महिलाओं को चूले के दुए में खाना बनाने के लिए उनको बिवार होने पर मजबूर किया क्यों इलाज के आभाओं में हमारी मातरशक्ति को महिलाओं को दम तोरने पर मजबूर किया आज मोदी की गारंटी है 140 करोर भार्ती है मोदी जी का परिवार है जो लोग मोदी जी के परिवार की बात करते है कहते हैं उन्होंने अपना परिवार नहीं बनाए अरे वहीं जिसने पूरा देश बना दिया देश के हर गरीब का परिवार उनका परिवार है उत्राखंड का पूरा उत्राखंड उनका परिवार है पूरा देश कस्मीर से लेकर कन्या कुमारी तक मोदी का परिवार है क्योंकि मोदी में हर गरीब की चिंता किया है हर भारतवासी की चिंता किया है भाईयो वहनो 2014 से पहले जब हम बात करते हैं किस प्रकार से जो विकास का इंजन था ठब पड़ा हुआ था और 2014 के बाद आज तेजी से विकास का इंजन सरपट गती से तेज आगे बरवाया है सवाफ सेवा एं, 2014 से पहले बिमार थी, आज प्रणाम्मंत्री जी के नित्तिमें सवाफ सेवां हुँए, तेजी से विकास हुआ है 2014 से पहले रोडों की खस्ता हाल किसी से छिपा हुआ नहीं है लेकिन आज प्रदान मंत्री मोदी जी के नितुत में रोज 38 किलोमीटर रोडों को निर्मार किया जा रहा है 2014 से पहले बैक्सिन लगाने के लिए गरदर की ठोकरे खानी पड़ती थी आज हमारे प्रदान मंत्री मोदी जी के लिए तो तुमें देश के अंदर मिसं इंद्र धनुस योजना के तहट बच्चों को जान लेवा बिमारियों से बचाने के लिए वैक्सिन लगाई जा रही है 215 के बार के बार से देश में हर सौट एक नयी ऑई इटी का निर्मार हुआ WHEや हर सब्देश में एक अधर見て बनाएंगा हैçar बंजातो के बार हर सकता देश के थे अंदर एक नए separated डी डो़नार कोर देश में दो नए कालेख खोले गहें तो आजार को ऱ